हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर Manish Sir अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों देखते हैं एक नए इंस्ट्रूमेंट के बारे में। आज हम लोग पढ़ेंगे Potentiometer के बारे में, विभवमापी के बारे में। क्या होता है ध्यान समझिएगा। विभवमापी, Potentiometer, देखिए ध्यान से, विभवमापी जिसे Potentiometer कहते हैं, यह एक सर्वतोमुखी उपकरण है। ठीक है, यह कैसा है? सर्वतोमुखी उपकरण है। मौलिक रूप से यह एक समान तार का एक लंबा टुकड़ा होता है। देखिए ध्यान से, यह आपका विभवमापी का फिगर है, एक Potentiometer का यह आपका फिगर है। यह एक लंबे तार का टुकड़ा होता है। यहाँ पे लंबा तार देखें, यहाँ पे ए से सी तक यह तार है आपका, ए ऐसे मुड़ा हुआ तार है। ठीक है, ए से सी तक यह एक लंबा तार होता है। सर्वतोमुखी उपकरण है। यहाँ पे यह, यह इसका हिस्सा है, पार्ट है। कहीं पर आप जो है तार को लगा सकते हैं और मान को पता कर सकते हैं। तो यह एक सर्वतोमुखी उपकरण है। यह एक सर्वतोमुखी उपकरण है। मौलिक रूप से यह एक समान तार का लंबा टुकड़ा होता है। ठीक है, यह क्या होता है? एक समान तार का लंबा टुकड़ा होता है। ठीक है, बहुधा तार की लंबाई कुछ मीटर होती है। तार की लंबाई आप देख रहे हैं, मीटर से तुम्हें तार की लंबाई एक मीटर फिक्स थी, लेकिन इसमें क्या है, तार की लंबाई जो है कुछ मीटर तक होती है, अर्थात एक मीटर से अधिक होती है। ठीक है, जिसे किसी मानक सेल के सिरों से संबंध करते हैं। तार को जो है मानक सेल से जोड़ते हैं। देखें ध्यान से, यह आपकी तार है ए से सी तक जो एक मीटर से अधिक है, और इसको यहाँ पे यह बैटरी बी है। ठीक है, यहाँ पे इसको मानक सेल से इसको जोड़ा गया है। वास्तविक, वास्तविक बनावट में तार को कभी-कभी एक साथ अलग बगल, अगल बगल रखकर कई टुकड़ों में काट दिया जाता है। वास्तविक बनावट में अगर देखा जाए, जो तार है उसको अगल बगल रखकर, पास पास रखकर कई टुकड़ों में काट दिया जाता है तथा सिरों पर एक मोटी धात्विक पट्टी जोड़ दी जाती है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि तार को जो है कई टुकड़ों में काट दिया जाता है और सिरों पर एक धातु की पट्टी जोड़ दी जाती है। सिरों पर एक धातु की पट्टी जोड़ दी जाती है। फिगर में देखें, यह ब्लैक ब्लैक आप देख रहे हैं, यह सब क्या है? धातु की पट्टी है। ठीक है, यह जो ब्लैक लेटर से मोटे अक्षरों में देख रहे हैं, यह धातु की पट्टी है और यह जो है तार है जिनको जोड़ा गया है।
Potentiometer विभवमापी क्या होता है? यह एक उपकरण होता है, सर्वतोमुखी उपकरण होता है। मौलिक रूप से यह एक समान तार का लंबा टुकड़ा है। तार की लंबाई जो है कुछ मीटर तक होती है, जिसे मानक सेल के सिरों से संबंध करते हैं। यह सेल है आपका मानक सिरों सेल है जिसे संबंध करते हैं। वास्तविक बनावट में तार को कभी-कभी एक साथ अगल-बगल रखकर, ठीक है, कई टुकड़ों में काट दिया जाता है। सिरों पर एक मोटी धातु की पट्टी से जोड़ दिया जाता है। ठीक है, चित्र में ए से सी तक देखें, चित्र में ए से सी तक, चित्र में ए से सी तक फैली हुई तार है। ठीक है, चित्र में तार कहाँ से कहाँ तक है? ए से सी तक फैली हुई है। छोटा ऊर्ध्वाधर हिस्सा धातु की मोटी पट्टी है। यहाँ देखें, यह, यह सब धातु की क्या है? मोटी पट्टी है। छोटा ऊर्ध्वाधर हिस्सा धातु की मोटी पट्टी है, ठीक है, जो तार के विभिन्न खंडों को जोड़ती है। यहाँ देखें, यह जो पट्टी आप देख रहे हैं, यह तार के अलग-अलग खंडों को जोड़ती है। तो चित्र में आपने देखा तार ए से सी तक फैली हुई है। छोटा ऊर्ध्वाधर हिस्सा धातु की मोटी पट्टी है जो तार के विभिन्न खंडों को जोड़ती है। अब यहाँ से तार से होकर कोई धारा आई प्रवाहित होती है जो परिपथ में एक धारा नियंत्रक द्वारा परिवर्तित की जा सकती है। देखें, यह आपकी बैटरी लगी हुई है, यह कुंजी लगी हुई है। कुंजी को स्टार्ट आप करेंगे, तुरंत जो है इस तार से होकर धारा बहने लगेगी, जिसको यहाँ पे धारा नियंत्रक लगा हुआ है, रियोस्टेट लगा हुआ है, जिससे उसको कंट्रोल करेंगे, कम बेसी करेंगे। तो तार से होकर धारा आई प्रवाहित होती है, जो परिपथ में एक धारा नियंत्रक के द्वारा, धारा नियंत्रक के द्वारा परिवर्तित की जा सकती है। अब चूंकि तार एक समान है, तार कैसा है? एक समान है, अतः अंत ए तथा ए से ए से एल की दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर विभवांतर क्या होगा? ठीक है, अंत ए है, ए से एल दूरी पर विभवांतर क्या होगा? ठीक है, तो उनके बीच का विभवांतर ई, एल दूरी कर विभवांतर क्या होगा? फाई इंटू एल। फाई क्या है? प्रति एकांक लंबाई का विभव पतन है। प्रति एकांक लंबाई में आगे बढ़ने पर विभव में होने वाली कमी क्या है? फाई है। ठीक है, अब जो है तार एक समान है, तार कैसा है, एक समान है, अंत ए, ठीक है, अंत ए तथा ए से यल दूरी पर स्थित कोई भी पॉइंट लिया जाए, यल से ए से यल दूरी पर स्थित कोई भी पॉइंट लिया जाए तो उस बिंदु के बीच का विभवांतर क्या होगा। अंत ए तथा ए से एल की दूरी पर स्थित किसी बिंदु के बीच विभवांतर, ठीक है, विभवांतर ई बराबर फाई इंटू एल, विभवांतर ई बराबर फाई इंटू एल समी, ठीक है। तो यह हो गया ई बराबर कितने दूरी पर, एल दूरी पर, ए से एल दूरी पर, ई एल बराबर फाई इंटू एल। फाई क्या है, प्रति एकांक लंबाई में विभव की कमी है, प्रति एकांक लंबाई आगे बढ़ने पर वोल्टता पात है, विभव में कमी है, तो ई एल बराबर फाई इंटू एल। चित्र में आप देखें ध्यान से, दो सेल हैं, यहाँ पे देखें यह दो सेल हैं ई वन ई टू जिनका विद्युत वाहक बल है। चित्र में दो सेल जिनका विद्युत वाहक बल ई वन ई टू है, ठीक है, इसकी तुलना करना है इस विभव मापी के उपयोग से, ठीक है। तो चित्र में दो सेलों के जिनके विद्युत वाहक बल ई वन तथा ई टू की तुलना के लिए Potentiometer का उपयोग दिखाया गया है। चित्र में दो सेलों का ई वन ई टू जिनका विद्युत वाहक बल है, कैसे इनको Potentiometer की सहायता से, विभवमापी की सहायता से इनका मान निकालेंगे, ठीक है। बिंदु एक दो तीन, या देखें यहाँ पे बॉक्स में वन टू थ्री, यह जो है द्विगामी कुंजी, ठीक है, बिंदु एक दो तीन द्विगामी कुंजी की रचना करते हैं। एक दो तीन जो है क्या करते हैं, द्विगामी कुंजी की रचना करते हैं। पहले कुंजी की उस स्थिति पर विचार करें जहां एक और तीन संयोजित है, ठीक है। पहले आपको एक, एक दो तीन या द्विगामी कुंजी की रचना करेंगे। पहले आपको किसको मानना है, एक और तीन को, पहले एक और तीन को लेना है। तो पहले कुंजी की उस स्थिति विचार करें जहां एक और तीन जुड़े हुए हैं, ठीक है, जिससे कि गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर ई वन से संबंध है। गैल्वेनोमीटर जो किससे संबंध है, इस वाले विद्युत वाहक वाले सेल से जुड़ा हुआ है, ई वन वाले से। पहले हमको एक और तीन लेना है, कुंजी की कौन सी स्थिति लेना है, एक और तीन, जिससे कौन जुड़ा हुआ है, ई वन। कौन सा सेल है, ई वन वाला सेल।
जाकी को, ठीक है, यह जो है जुड़ा हुआ जाकी जो है आप देख रहे हैं, गैल्वेनोमीटर से जुड़ा हुआ जाकी है। तार के जाकी के अनुदिश सरकाया जाता है। जाकी को तार के अनुदिश तब तक सरकाया जाता है जब तक ए से एल वन दूरी पर किसी बिंदु एन वन पर गैल्वेनोमीटर में कोई विक्षेप नहीं होता है। तो सबसे पहले आपने यह पहला सेल जो लिए हैं जिसका विद्युत वाहक बल E one है, इसको, इसका मान आप पता करने चाह रहे हैं, इसकी वैल्यू के लिए आप प्रयोग कर रहे हैं। तो इसके लिए आपने एक और तीन, ठीक है, एक और तीन वाले कुंजी पर जो है आप विचार कर रहे हैं और इससे जो है यह जुड़ा हुआ गैल्वेनोमीटर से एक जाकी है और जाकी को हम इस तार पे, जाकी को तार पे सरका रहे हैं, ठीक है, और सरकाने पर एक बिंदु एन वन मिल रहा है, एक बिंदु एन वन मिल रहा है जहां पर गैल्वेनोमीटर में कोई विक्षेप नहीं है, ठीक है, एक बिंदु एन वन है जहां पर गैल्वेनोमीटर में कोई विक्षेप नहीं उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे नियम लगाते हैं, बंद पास A N one G three one A पर, बंद पास ए, ठीक है, N one G, A N one G three A, ठीक है, थ्री वन ए पर यह बंद पास बन रहा है, A A N one G three one और फिर ए में किरचॉफ का नियम लगाने पर, तो किरचॉफ का नियम जब आप लागू करेंगे तो phi L one, phi L one या जो ठीक है विभवांतर जो निकला है ए से एल दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर विभवांतर फाई बराबर ई बराबर फाई एल, तो फाई एल वन, ठीक है, कितनी दूरी पर आप लिए हैं, एल वन दूरी पर, जब ए से एल वन दूरी पर, ए से एल वन दूरी पर, ए से एल वन दूरी पर किसी बिंदु एन वन पर, यह कोई बिंदु है एन वन और जो ए से कितनी दूरी पर है, एल वन दूरी पर है, ठीक है, गैल्वेनोमीटर में कोई विक्षेप नहीं होता है, तो उस कंडीशन में phi L one, phi L one और कोई विक्षेप नहीं है प्लस जीरो और माइनस, ठीक है, उल्टा आ रहे हैं तो minus E A E one, विद्युत वाहक बल के लिए माइनस ई वन बराबर zero. Phi L one, phi L one plus zero plus zero और माइनस ई वन बराबर जीरो, ये हो गया। इसी प्रकार यदि दूसरे विद्युत वाहक बल ई टू के लिए तार की लंबाई, ठीक है, यह दूसरा विद्युत वाहक बल है ई टू, इसके लिए अगर तार की लंबाई एन टू हो, ठीक है, तार की लंबाई ए एन टू, तार की लंबाई कितनी हो, ए एन टू, जहां पर विद्युत वाहक बल, जहां पे गैल्वेनोमीटर शून्य विक्षेप दिखा रहा है, कितनी दूरी पर, एल टू दूरी पर। ठीक है, तो यदि दूसरे विद्युत वाहक बल ई टू के लिए तार की लंबाई ए एन टू बराबर एल टू पर संतुलित होता हो, ए से एन टू की दूरी कितनी है, एल टू पर संतुलित होता हो, तो इसके लिए क्या लिखेंगे, phi L two plus zero minus E two बराबर जीरो। ठीक है, तो पहला जो है गैल्वेनोमीटर में विक्षेप एन वन पे मिल, विक्षेप जीरो हो रहा है एन वन पे, ए एन वन दूरी, और दूसरा विक्षेप जो है वह मिल रहा है ए एन टू दूरी पर। ठीक है, तो जब हम ए से एन वन ले रहे हैं तो फाई एल वन लिख रहे हैं, और जब ए से एन टू लेंगे तो फाई एल टू लिख रहे हैं, और गैल्वेनोमीटर में विक्षेप जीरो है तो प्लस जीरो और यहाँ पे माइनस ई वन और माइनस ई टू बराबर जीरो। अब यह जो दोनों समीकरण मिले हैं इसकी तुलना किया जाए तो आपको मिलेगा ई वन बटे ई टू बराबर एल वन बटे एल टू। दोनों समीकरण की तुलना करने पर ई वन बटे ई टू बराबर एल वन बटे एल टू। ठीक है, इस ठीक है, इस तरह से इस प्रकार की सरल प्रायोगिक व्यवस्था से दो स्रोतों के विद्युत वाहक बल की तुलना कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हम दो स्रोतों के विद्युत वाहक बल की तुलना कर सकते हैं। व्यवहार में दोनों में से एक सेल का चुनाव मानक सेल के रूप में किया जाता है। यह जो दो सेल आप देख रहे हैं इसमें से एक सेल कैसा होता है, मानक सेल होता है जिसका मान पता होता है। इस मानक सेल का जिसका विद्युत वाहक बल उच्च कोटि की परिशुद्धता से ज्ञात करते हैं। जो मानक सेल हम लेते हैं उसका विद्युत वाहक बल हम उच्च कोटि के परिशुद्धता के साथ ज्ञात कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद यह जो समीकरण मिला है ई वन बटे ई टू बराबर एल वन बटे एल टू, तब समीकरण से दूसरे सेल के विद्युत वाहक बल को आसानी से गणना किया जा सकता है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दो सेल हैं, एक सेल हमारा मानक सेल हो जाएगा। जब मानक सेल का मान हमें उच्च कोटि की परिशुद्धता से ज्ञात रहेगा तो हम दूसरे सेल के विद्युत वाहक बल का मान ई वन बटे ई टू बराबर एल वन बटे एल टू सूत्र से ज्ञात कर सकते हैं। विभव मापी को हम किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध के मापन के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। विभव मापी का उपयोग जो है हम किसी भी सेल के आंतरिक प्रतिरोध की गणना करने में भी कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए देखें क्या करेंगे, इसके लिए सेल का ईएमएफ जिसका आंतरिक प्रतिरोध आर है, ठीक है, इसके लिए जो है सेल का ईएमएफ ई जिसका आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are है ज्ञात करना है, को कुंजी के टू को खुला रखकर, ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे आपको सेल है, यहाँ पे जिसका विद्युत वाहक बल ई है, इसका आपको आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना है। और यहाँ पे सेल लगा हुआ है, यहाँ पे कुंजी के टू है। तो इसके लिए सेल जिसका ई एम एफ ई है, जिसका आंतरिक प्रतिरोध आर ज्ञात करना है, को कुंजी के टू को खुला रख के लंबाई ए एन वन, लंबाई क्या है? ए एन वन, लंबाई क्या है? ए एन वन, जो क्या कितना दूरी है? एल वन दूरी पर, ए एन वन बराबर एल वन पर संतुलित संतुलन प्राप्त करते हैं। ठीक है, उस कंडीशन में विद्युत वाहक बल फाई बराबर क्या होगा? फाई एल वन। विद्युत वाहक बल ई बराबर क्या होगा? Phi L one. A N one तक, ए एन वन तक, ठीक है, यहाँ से इस, इससे सेल से होकर जाएगा धारा ए, ऐसे जो है आपका यहाँ पर स्थिति आएगी A N one, A N one बराबर दूरी है जो आपका L one, A N one की दूरी कितना माने हैं? एल वन माने हैं, और यहाँ पे संतुलन की स्थिति मिल रही है। उस कंडीशन में विद्युत वाहक बल ई बराबर फाई एल वन होगा, फाई एल वन। जब के टू को बंद करते हैं, ठीक है, जब के टू को बंद करेंगे तो सेल प्रतिरोध भाग आर से होकर एक धारा आई प्रेषित करता है। जब के टू को बंद कर देंगे तो सेल जो है एक धारा को प्रेषित करेगा। ठीक है, जब के टू को बंद करते हैं तो सेल प्रतिरोध बॉक्स, ठीक है, यह जो है आपका रेजिस्टेंस बॉक्स यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, जब के टू को बंद करेंगे आप तो सेल जो है एक प्रतिरोध बॉक्स are से होकर एक धारा को प्रवाहित करता है। यदि भी सेल का टर्मिनल विभवांतर हो तथा संतुलन बिंदु जो है अब ए एन टू पर मिलता हो, भी सेल का टर्मिनल विभवांतर हो, संतुलन बिंदु कहाँ मिलता हो? ए एन टू पर मिलता हो, जिसकी दूरी क्या होगी? एल टू है। ए एन टू बराबर एल टू प्राप्त होता हो तो उस समय भी बराबर हो जाएगा फाई एल टू, भी बराबर क्या हो जाएगा? Phi L two. तो आप देख रहे हैं कि विभवमापी को हम किसी भी सेल के आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए सेल जिसका आंतरिक प्रतिरोध आर ज्ञात करना है, कुंजी के टू को खुला रख के, कुंजी के टू को खुला रख के लंबाई ए एन वन, लंबाई ए एन वन जो क्या है एल वन के बराबर है, संतुलन प्राप्त करते हैं। उस कंडीशन में ई बराबर फाई एल वन हो जाता है। अब जब के टू को बंद करते हैं और जब के टू को बंद करते हैं तो सेल जो है वह प्रतिरोध बॉक्स are से होकर प्रतिरोध बॉक्स are से होकर धारा आई प्रेषित करती है। प्रतिरोध भाग आर से होकर धारा आई प्रेषित करती है। और यदि भी सेल का टर्मिनल विभवांतर हो तो संतुलन बिंदु ए एन टू बराबर, संतुलन बिंदु ए एन टू बराबर फाई एल टू हो जाएगा। ए एन टू बराबर क्या हो जाएगा? फाई एल टू हो जाएगा। उस कंडीशन में हम पाते हैं कि ई बटे भी बराबर एल वन बटे एल टू, ई बटे भी बराबर एल वन बटे एल टू हो जाएगा। ठीक है, ई बटे भी बराबर क्या हो जाएगा? एल वन बटे एल टू। कब? जब के टू को बंद करेंगे तब। जो ही के टू को बंद करेंगे, सेल जो है प्रतिरोध भाग आर से होकर एक धारा प्रवाहित करेगा। के टू को बंद कर, करने पर सेल जो है प्रतिरोध भाग आर से होकर एक धारा प्रवाहित करेगा जो आई होगा। और यदि सेल का विद्युत विभवांतर भी हो, टर्मिनल विभवांतर भी हो, तो संतुलन बिंदु जो होगा वह कहाँ पे मिलेगा? ए एन टू पे मिलेगा, ए एन टू पे मिलेगा, जिसकी लंबाई कितनी है? एल टू है। तो उस कंडीशन में V बराबर फाई एल टू हो जाएगा, V बराबर फाई एल टू, और हम पाएंगे E बटे V बराबर एल वन बटे एल टू। ई बटे V बराबर क्या आएगा? एल वन बटे एल टू आएगा। किंतु आप जानते हैं कि E बराबर, ठीक है, E बराबर क्या होता है? I R plus R. ठीक है, विद्युत वाहक बल E बटे V बराबर एल वन बटे एल टू आया है, और आप जान रहे हैं कि विद्युत वाहक बल E बराबर होता है I R plus R, और V बराबर I R होता है। ठीक है, हमें प्राप्त होता है। तो E बटे V बराबर एल वन बटे एल टू, तो E बटे V, ये E का मान और V का मान रख दें तो आपका आ जाएगा I R plus R बटे I R, तो आई, आई और आई कैंसिल हो जाएगा, तो E बटे V बराबर आ जाएगा आर प्लस आर बटे आर. ठीक है, यहाँ पे जब आप मान रखेंगे E बटे V बराबर, तो E का मान क्या रखेंगे? I small R plus capital R बटे, और V का मान क्या है? I R. I से आई कैंसिल हो जाएगा, तो E बटे V बराबर आर प्लस आर बटे आर हो जाएगा। ठीक है, अब जो है समीकरण जो आपका E बटे V बराबर जो है E बटे V बराबर एल वन बटे एल टू है, यह आपका समीकरण है। और जो आपका दूसरा समीकरण मिला है B, ठीक है, यह जो समीकरण है E बटे V बराबर आर प्लस आर बटे आर. ठीक है, इन दोनों से हमें क्या सूचना मिलता है, तो इन दोनों समीकरण से आप देखें तो हम लिख सकते हैं आर प्लस आर बटे आर बराबर एल वन बटे एल टू। ठीक है, ई बटे भी के जगह पर क्या आया है, ई बटे भी के जगह पर आया है आर प्लस आर बटे कैपिटल आर। ठीक है, तो ई बटे भी के जगह लिख दें आर प्लस आर बटे कैपिटल आर, और एल एल वन बटा एल टू, एल वन बटा एल टू, ठीक है। तो यह आपका जो है एक संबंध मिला, क्या मिला संबंध, आर प्लस स्मॉल आर बटे कैपिटल आर बराबर एल वन बटा एल टू, ठीक है। अब यहाँ से स्मॉल आर बराबर क्या हो जाएगा, तो स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर ब्रैकेट में एल वन बटे L two minus one, small R बराबर कैपिटल आर एल वन बटे एल टू माइनस वन, यह हमें आपका आंतरिक प्रतिरोध निकालने का एक सूत्र मिल गया, ठीक है। अब इस समीकरण का उपयोग करके हम दिए गए सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कर सकते हैं। इस समीकरण स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर ब्रैकेट में एल वन बटे एल टू माइनस वन से हम दिए गए सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कर सकते हैं। Potentiometer को उपयोग करने का एक लाभ यह है कि यह मापन किए जा रहे विभव स्रोत से कोई धारा प्राप्त नहीं करता है। Potentiometer का यूज करने का एक फायदा है कि यह मापन किए जा रहे विभव स्रोत से कोई धारा प्राप्त नहीं करता है, इसलिए इसके द्वारा किए गए मापन स्रोत के आंतरिक प्रतिरोध द्वारा प्रभावित नहीं होते हैं। ठीक है, इसलिए इसके द्वारा किए गए मापन स्रोत के आंतरिक प्रतिरोध द्वारा प्रभावित नहीं होते हैं, ठीक है। तो आंतरिक प्रतिरोध कैसे ज्ञात होगा, स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर एल वन बटे एल टू माइनस वन। तो हम लोग एल वन और एल टू का मान ज्ञात कर लेते हैं। एल वन और एल टू का मान हम लोग ज्ञात कर लेते हैं। जो एल वन का मान होता है ए एन वन और एल टू का मान होता है ए एन टू, ठीक है। तो यह हमें एल वन एल टू का मान पता हो जाएगा और कैपिटल आर का मान प्रतिरोध वाहक से पता हो जाएगा, ठीक है, जिससे हमें सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात हो जाएगा। किस सूत्र से, स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर एल वन बटे एल टू माइनस वन से, ठीक है। तो यह आपने देखा कैसे Potentiometer विभवमापी का उपयोग करके हम जो है विद्युत वाहक बल की तुलना करते हैं ई वन बटे ई टू बराबर एल वन बटे एल टू सूत्र से, और कैसे जो है किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध की गणना करते हैं स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर एल वन बटे एल टू माइनस वन से। ठीक है स्टूडेंट्स, thank you.